नमस्कार, RAMRAJI inter college narayanpur pritampur ambedkar nagar के वर्चुअल क्लास में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ाएंगे क्लास टेंथ का फिजिक्स, और फिजिक्स में हमने टॉपिक शुरू किया था न्यूमेरिकल लेंस से रिलेटेड जो भी न्यूमेरिकल था वो बता रहे थे। और हमने इससे पहले दो वीडियो को अपलोड किया है जिसमें हमने सात क्वेश्चन को बताया है। इस वीडियो में आठवें क्वेश्चन से शुरू करना है। चलिए आठवां क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। आठवां क्वेश्चन कहता है कि एक उत्तल लेंस से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु का प्रतिबिंब दुगुना बड़ा और वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए लेंस उत्तल लेंस है और जो वस्तु रखी हुई है वो पंद्रह लेंस से कितना पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी यू कितना है पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर, और कौन सा बड़ा है और वास्तविक है, तो क्या होगा इसका जो प्रतिबिंब, इसका जो आवर्धन होगा वो किसमें होगा, प्लस में होगा। तो लेंस की फोकस दूरी कहा है, ठीक है। चलिए हम सॉल्यूशन की साइड में चलते हैं। देखिए सॉल्यूशन क्या कहता है। सॉल्यूशन देखिए यू बराबर यू बराबर माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, एम बराबर V by V by U equal to कितना है टू सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए इसका क्या करेंगे हम, ऐसे तिर्यक गुणा कर लेंगे। जब तिर्यक गुणा करेंगे तो यू बराबर कितना आ गया टू यू आ जाए, यू वी बराबर कितना आ जाएगा टू यू आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम इसका मान यू का क्या रख, वी का क्या रख, यू सॉरी यू का क्या रखेंगे, यू का मान रखेंगे। यू का मान कितना माइनस पंद्रह डिग्री से माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, तो हम पंद्रह सेंटीमीटर का आपस में क्या करेंगे, पंद्रह सेंटीमीटर इंटू टू, ठीक है। उसका क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा क्या, ये मिल जाएगा माइनस तीस सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अब फार्मूले का उपयोग करते हैं। फार्मूला क्या है, one by F equal to one by V minus one by U से, ठीक है। अब जब फार्मूला उपयोग करेंगे तो सभी का मान हम क्या रखेंगे, सभी का मान हम रख देंगे। मान रखने के बाद one by one upon minus thirty minus one upon minus fifty fifteen, ठीक है, इक्वल टू इसका एलसीएम लेंगे। आप जानते हो कि ये दो संख्याएं ऐसी हैं जो एक छोटी संख्या से बड़ी संख्या पूरा पूरा विभाजित हो जा रही है, तो ऐसे में हमें क्या है एलसीएम निकालने की ज़रूरत नहीं है। एलसीएम स्वयं जो संख्या है बड़ी संख्या है वह पंद्रह, यदि छोटी संख्या से पूरा पूरा विभाजित हो जाए तो बड़ी संख्या क्या होती है, एलसीएम होती है। यानी तीस हम क्या ले लिए एलसीएम। उसके बाद क्या होगा, एलसीएम अगर तीस हो गया तो तीस हम एलसीएम ले लिए, उसके बाद तीस में जब तीस से भाग देंगे एक आ जाएगा, माइनस है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद दो से पंद्रह में पंद्रह ती, तीस में पंद्रह से भाग देंगे तो हो जाएगा टू, यहाँ चिन्ह कौन सा, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, ठीक है। अब इसके बाद इसको सॉल्व करते हैं तो एक बटा कितना आ गया, तीस आ गया, तो बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, बी इक्वल टू तीस आ जाएगा, प्लस में तीस आ जाएगा, क्यों, क्योंकि उत्तल लेंस है तो बी इक्वल टू लेंस से फोकस दूरी किस में आएगी, प्लस में आएगी, ठीक है, ठीक है। तो सॉरी यू नहीं एफ इक्वल टू है, ठीक है, एफ इक्वल टू कितना, तीस सेंटीमीटर, ठीक है। बस यही सॉल्यूशन था, ठीक है। चलते हैं, चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है। दूसरा क्वेश्चन, नवा क्वेश्चन, किसी लेंस की क्षमता plus two, plus two dioptre है, या लेंस का उत्तल लेंस होगा या अवतल, इसकी फोकस दूरी कितनी होगी, ठीक है। क्वेश्चन उत्तल या अवतल लेंस पूछ रहा है तो इसकी फोकस दूरी कितनी होगी। चलिए सॉल्यूशन की उस साइड चलते हैं। देखिए सॉल्यूशन क्या कहता है। देखिए हम जानते हैं कि एफ इक्वल टू क्या होता है, सॉरी पी इक्वल टू क्या होता है, पावर इक्वल टू क्या होता है, वन बाई एफ होता है, ठीक है। यदि ये मीटर में है तो एक बटे, लेकिन यदि सेंटीमीटर में दिया हो तो ये हम क्या कर देंगे, सौ बटे एफ कर देंगे, ठीक है। इसके बाद हमने पढ़ा ही है, हमें क्या दी मिला है, हमें, ठीक है, टू डायोप्टर मिला है, तो लेंस की पावर हमें मिला है, ठीक है, पावर प्लस क्या दिया है, टू डायोप्टर, टू डी दिया है ना, इसलिए हम क्या करेंगे, वही फार्मूला लगाएंगे, कौन सा, सेंटीमीटर में निकालने के लिए एफ सी एम बराबर क्या हो जाएगा, हंड्रेड बटा पी, ठीक है। अब जब हंड्रेड बटा पी हो गया तो आप क्या करोगे कि एफ सी पावर लेंस की जो क्षमता है उसको मान हम रख देंगे, तो सौ बटा प्लस टू कितना है, सौ बटा टू, यानी ये कितना हो जाएगा, पचास सेंटीमीटर में आएगा। ये लेंस का क्या है, यह लेंस का, यह लेंस का सॉरी यह लेंस की फोकस दूरी है, क्या है, लेंस की फोकस दूरी एफ है, ठीक है, ठीक है। ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ। ये क्वेश्चन दस क्या कहता है कि एक लेंस की क्षमता माइनस पाँच डायप्टर है, इसकी फोकस दूरी व प्रकृति ज्ञात कीजिए, ठीक है। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, सेम उसी टाइप का क्वेश्चन। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन है P equal to one by F equal to, यदि सेंटीमीटर हमने पहले बताया तो सौ से सौ में भाग देंगे लेंस की क्षमता से, और उसके बाद देखिए सेंटीमीटर में है तो ये क्या है, सौ सेंटी सौ सेंटीमीटर माइनस फाइव सेंटीमीटर। यदि माइनस चिन्ह है, लेंस की क्षमता यदि माइनस दिया तो लेंस कौन सा होगा, उत्तल अवतल लेंस होगा। यदि प्लस में दिया है तो लेंस की क्षमता क्या होगा, लेंस कौन से होगा, उत्तल लेंस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस फाइव डायोप्टर है, लेंस की पावर जो दिया है वो कितना माइनस फाइव डायोप्टर है। तो आप क्या करेंगे, सौ बटा माइनस फाइव कर देंगे, उसके बाद इक्वल टू क्या हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ माइनस बीस सेंटीमीटर। ये बीस सेंटीमीटर क्या है, लेंस की फोकस दूरी है। और जब लेंस की फोकस दूरी आप जानते ही हैं, माइनस किसमें, किस लेंस में आता, तो सीधा सीधा बात हो जाएगा, सीधा सीधा किस बात में आप जाएंगे, अवतल लेंस में, ठीक है। इसी में अवतल लेंस में आप चले जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ, मैं समझता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के साइड में। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है, किसी लेंस में वस्तु की लंबाई और वस उसके प्रतिबिंब की लंबाई में अनुपात दिया है, यानी वी, वी और यू के अनुपात दिया है, नहीं सॉरी आई और आई और ओ के की लंबाई का अनुपात दिया है। इस लेंस में यू तथा वी के अनुपात को ज्ञात करना है। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी लेंस में वस्तु की लंबाई और उसके प्रतिबिंब की लंबाई एक अनुपात चार का है, तो इस दशा में यू तथा वी के अनुपात ज्ञात कीजिए। हम जानते हैं कि क्वेश्चन आई बटा वी, ठीक है, वी बटा यू को हमने कई बार पढ़ा है। चलिए उसी क्वेश्चन का फॉलो करते हैं। I I by O equal to हमने पढ़ा है, you we by you को हमने पढ़ा है। चलिए इसी क्वेश्चन, इसी, इसी फार्मूले का प्रयोग करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन पे सॉल्यूशन चलते हैं। सॉल्यूशन क्या कहता है, देखिए सॉल्यूशन कहता है, क्या हमने बहुत बार ही पढ़ा, अधिकांशतः बार पढ़ा है। क्या पढ़ा है, ऐसे पढ़ा है, I by O equal to U by V से, ठीक है, कई बार हमने लोगों ने पढ़ा है। तो यहाँ अनुपात क्या दिया है, अनुपात दिया है क्या, आई का मान एक दिया है और वो ऑब्जेक्ट का मान चार, एक अनुपात चार दिया है। तो सिंपल सी बात है, तो फिर एक अनुपात चार का बात ये हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, एक अनुपात चार, यही है वन रेशियो फोर, ठीक है। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, ठीक है। यदि किसी प्रकार का सुझाव हो तो आप हमें ज़रूर बताएं, जिससे हम उसकी, उस पे सुधार का कार्य कर सकें, ठीक है। और आप घर पे रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।